Hello everyone, welcome to school exam knowledge. आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर आप नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा के लिए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मैथ्स के कौन से जो टॉपिक हैं जो कि मैथ्स को आपको अच्छे से करने से 100% आपके क्वेश्चन फंसेंगे। मतलब क्या है, आपको तो पहले सिलेबस पता होना चाहिए कि मैथ्स का क्या क्या आएंगे। आप छोटे लेवल का पढ़ रहे हैं जबकि इसमें कौन सा लेवल का आएगा। परीक्षा का खंड जो टू रहता है साथ ही उसमें नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा के लिए अंकगणितीय परीक्षण है, ठीक है ना। इसका मुख्य उद्देश्य क्या रहता है, उम्मीदवार के अंकगणित में बुनियादी दक्षताओं को मापना होता है। तो नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, बस आपको तरीका होना चाहिए, उस टाइप को प्रश्न को आपको सीखना है। तो ट्वेंटी प्रश्न आएंगे जो कि इकतालीस के बाद खंड टू में रहते हैं, ठीक है ना। अब बारह विषय पर आधारित होंगे। तो यहाँ पर देखिए सिलेबस जो कि नवोदय का है, वहाँ से आपको सिलेबस पता होना चाहिए कौन से जो बारह विषय हैं, ठीक है ना। चलिए, तो इन बारह विषयों में ही आधारित होंगे ट्वेंटी प्रश्न। तो ट्वेंटी प्रश्न आपने को देखना है कौन कौन से जो मैथ्स में आते हैं, चाहे आप सिलेबस लिख सकते हैं और हम प्रीवियस पेपर भी देखेंगे कि क्या वैसे ही क्वेश्चन आए हैं जो दो हज़ार चौबीस में और जो अठारह जनवरी दो हज़ार पच्चीस में आने वाले हैं। तो टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्या वैसे ही क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट क्या है टॉपिक, संख्या एवं और संख्यात्मक प्रणाली। मतलब यहाँ पर देखिए प्रणाली नंबर सिस्टम, तो आपको नंबर सिस्टम के क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस करना है, ठीक है ना। इस तरीके से आएंगे आपके नंबर सिस्टम, तो आपको बनना चाहिए। फिर सेकंड क्या है टॉपिक, यहाँ पर देखिए पूर्ण संख्याओं पर चार मौलिक क्रियाएं। मतलब आपको पूर्ण संख्या बनना चाहिए। पूर्ण संख्याएं कौन कौन सी हो जाएंगी, जीरो से वन टू थ्री, यहाँ से शुरू होकर के पूर्ण संख्याएं होंगी। फिर गुणक और भाजक जिनमें उनके गुणधर्म शामिल हैं, गुणक और भाजक होंगे बच्चों जिनमें उनके गुणधर्म शामिल हैं, ये तीसरा टॉपिक है। इसके बाद दशमलव और उन पर मौलिक क्रियाएं, मतलब आपको क्या है दशमलव पूछेंगे और इसमें गुणक और भाजक, मतलब आपको दे देंगे कोई नंबर दे दिए, मान लो यहाँ पर दे दिए टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, इसका आपको गुणनखंड बताइए, गुणनखंड आपको करना होगा। तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है ना। और नेक्स्ट क्या है, इसके बाद नेक्स्ट है देखिए दशमलव और उन पर मौलिक क्रियाएं, मतलब आपको डेसिमल वाले भाग दे देते हैं कि आप बताइए इसका क्या आ जाएगा, ठीक ना। इस टाइप से पूछेंगे या कोई और संख्या दे देंगे आपको इस तरीके से, तो डिवाइड करके बताइए। अब क्वेश्चन में क्या कह देते हैं देखिए, और इस टाइप के क्वेश्चन कैसे आएंगे, या तो फिर आपसे बोल देते हैं कि ट्वेल्व जी मिश्रित भिन्न में दे देते हैं और इनको पूछते हैं कि दशमलव में क्या होगा, ठीक है ना। इस तरीके से आपको दशमलव के क्वेश्चन पूछते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्या है टॉपिक आपका, फाइव नंबर का भिन्नों का दशमलव में और दशमलव का भिन्नों में रूपांतरण करना है। अब देखिए यहाँ पर भी भिन्न भिन्नों को आपको दशमलव में और दशमलव संख्याओं को भिन्नों में रूपांतरण करना है। मान लो यहाँ पर टू फाइव सिक्स इसको दे देते हैं और बताइए इसमें भिन्न में क्या होगा। ठीक है, इस टाइप से पूछेंगे। आपको भिन्न में दे दिए, मान लो वन बाई थ्री का दशमलव क्या होगा, आ तो इस तरीके से सेम क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है ना। चलिए फिर नेक्स्ट यहाँ पर क्या है टॉपिक, तो फाइव नंबर का टॉपिक हमने देख लिए। अब जो अगला टॉपिक है लंबाई, द्रव्यमान, क्षमता, समय, धन आदि का मापन कीजिए। तो मतलब आपको इतने चीज़ों को पता होना चाहिए जो कि टाइम, मान लो यहाँ पर क्वेश्चन रहते हैं, देखिए एक कार दो बज कर के दस मिनट में चलना शुरू की तो पाँच बजे पहुंचेगी, कितना टाइम लगा, तो आपको समय। फिर धन से पूछेंगे, अगर मान लो यहाँ पर तीस जोड़े हैं, इसका दो बटे तीन भाग कितना होगा, तो बच्चों ऐसे भी क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए, ठीक है ना। फिर संख्यात्मक व्यंजनों का सरलीकरण। अब संख्यात्मक व्यंजन मतलब क्या होंगे, संख्यात्मक व्यंजन इस टाइप से अच्छे क्वेश्चन आते हैं। देखिए सेवन नंबर का हम समझेंगे कि कैसा क्या आता है पेपर में। तो बच्चों देखिए यहाँ पर किस टाइप से आते हैं संख्यात्मक सरलीकरण, मतलब होते हैं सिंप्लीफिकेशन। आपको दे देंगे ए बराबर थ्री, बी बराबर यहाँ पर दे दिए फोर दे दिए, तो ये एक समीकरण दे देते हैं कि यहाँ पर three A plus five B बराबर क्या हो जाएंगे, आ तो बटे हुए भी लिख दिए थे साथियों, यहाँ पर थ्री है। इस तरीके से इनको मान रख के आप हल करोगे तो इसका मान क्या होगा, तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछते हैं सरलीकरण, ठीक है ना। यहाँ पर लिखा है संख्यात्मक व्यंजनों का सरलीकरण, सिंप्लीफिकेशन आपको बताना है, तो इस टाइप से हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, नेक्स्ट टॉपिक आपका क्या किस टाइप से पूछेगा, तो आपको लिख लेना, इन्हीं टॉपिक से आपको पढ़ाई करना है। जी बिल्कुल नवोदय का सिलेबस से मैंने हिंदी यहाँ पर लिया है, ठीक है ना। भिन्न संख्याएं, भिन्नों और गुणा की जोड़ घटाव, भिन्न संख्याओं के भाग गुणा शामिल नहीं किया गया है, तो मतलब भिन्न संख्याओं के भाग और गुणा को शामिल नहीं किया गया है। यहाँ पर आपको भिन्न संख्या जोड़ घटाना करना, मतलब भिन्न संख्याओं का जोड़ना घटाना, भाग नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए देखिए भिन्न संख्याओं का कैसा, अगर भाग भी आ सकते हैं। मान लो बच्चों वहाँ पर भिन्न संख्या आप सभी को पता है पाँच बटे तीन है। अब इसके बाद अगर मैंने इसी को लिख दिया पाँच बटे छः लिख दिया, अब आपको जोड़ के बताना है। अगर कोई बच्चा किसी को नहीं बनेगा तो वो डायरेक्ट जोड़ेगा टेन अपॉन नाइन होगा, जबकि ये गलत है। तो इस तरीके से आपको ट्रिक मैंने बताया है, जो भिन्न वाले आप प्रीवियस पेपर देख सकते हैं, केवल यहाँ पर अभी सवाल देखेंगे। तो इसी के अनुसार अब दशहरा खत्म हो चुकी और हम पढ़ाई करेंगे अच्छे बेहतरीन तरीके से, ठीक ना। तो बने रहना है साथियों बिल्कुल अच्छे से। शाम को डेली अब हमारी छः बजे की क्लास रहेगी, तो आपको मैथ्स प्रैक्टिस अच्छी करना है, नवोदय विद्यालय की अच्छी तैयारी, आप इनको नोट कर लेना सिलेबस। अब इसके बाद देखिए नाइन, जो नाइन टॉपिक क्या है, बिना प्रतिशत की गणना के लाभ हानि आपको बताना, लाभ हानि वाले प्रतिशत आपसे पूछेंगे, प्रतिशत की गणना को परीक्षण से बाहर रखा गया है। तो मतलब यहाँ पर देखिए लाभ हानि के प्रतिशत गणना वाले परीक्षण से बाहर रखा गया, तो आपको बिना प्रतिशत वाले लाभ हानि या तो हानि प्रतिशत पूछेगा या लाभ प्रतिशत, इस टाइप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब इसके बाद देखिए परिमाप क्षेत्रफल मतलब पैरामीटर और एरिया, आपको बहुभुज का परिमाप, वर्ग, आयत, त्रिभुज, इस तरीके से आपसे पूछ सकते हैं। कोण के प्रकार, उनके सरल अनुप्रयोग। अब कोण से भी आ सकते हैं बच्चों, देखिए कोण के हमने देखे थे कि कैसे आपसे कोण से पूछ सकते हैं। मान लो यहाँ पर हमने बनाए देखिए, तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर क्या कोण बन रहा है, ठीक है ना, इस तरीके से जे है, तो कोण से भी आप पूछ सकते हैं। मान लो यहाँ पर आपने इस तरीके से बना दिए, तो यहाँ से भी पूछ सकते हैं कि क्या इतना कोण क्या है। यहाँ पर मान लो यहाँ पर 19 है, तो आपको बताना है जी कितना होगा। इस टाइप से क्वेश्चन पूछते हैं, एक हंड्रेड परसेंट कोण से पूछेगा, तो आप अच्छे से प्रिपरेशन करें क्योंकि सिलेबस में यहाँ पर दिया है, ठीक है ना। कोण के प्रकार, उनके सरल अनुप्रयोग। तो आपसे एक और क्या क्या पूछ सकते हैं, और क्या पूछ सकते हैं, देखिए आपसे बनना चाहिए न्यून कोण, आपसे बनना चाहिए समकोण क्या होता है, ठीक है ना, समकोण। इसके बाद आपसे क्या बनना चाहिए, अधिक कोण, अधिक कोण। तो ऐसे बहुत से क्वेश्चन जो आपसे बनना चाहिए, ठीक ना, ऋजु कोण। अब यहाँ पर देखिए बार आरेख, रेखा आरेख, ग्राफ का उपयोग करके डेटा का विश्लेषण। आपको एक क्वेश्चन ये ट्वेल्व नंबर का टॉपिक से हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। तो बार से क्वेश्चन मतलब आरेख वाले कैसे आते हैं, एक डाटा इस तरीके से आंकड़ा दे देते हैं कि आपको पूछना रहता है। यहाँ पर कोई लिख दिए, ठीक, मान लो यहाँ पर दस, बीस, यहाँ पर तीस और यहाँ पर लिख दिए जनसंख्या दो हज़ार दो के, फिर दो हज़ार तीन का बच्चों, इस तरीके से आपको बत, बताना रहता है फिर इसकी कैसे होंगे। तो ये होते हैं अपने ग्राफ वाले होते हैं क्वेश्चन, या तो आंकड़ा वाले क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है ना, इस टाइप से आपसे बनना चाहिए। तो I hope आपको बहुत सारे जानकारी मिले होंगे और आप यहाँ से अच्छे से लिख सकते हैं। अगर इसकी फ़ोटो वीडियो चाहिए आपको जिस तरीके से पूरा बच्चों के यहाँ सिलेबस की, तो आप नोट कर सकते हैं, या तो आप हमारे ग्रुप से जुड़ करके टेलीग्राम वाले से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ से अच्छे से आप लिख लीजिए, इन बारह टॉपिक से ही क्वेश्चन आपके नवोदय विद्यालय में पूछे जाएंगे। अब देखिए मैं दो हज़ार चौबीस का प्रश्न पत्र बताऊंगा कि कैसे आप उसको उसके अनुसार इसी के जो टॉपिक के अनुसार पेपर आया हुआ था।
तो देखिए बच्चों, प्यारे बच्चों, आपको देखना है कि कैसे जो 2024 का प्रीवियस पेपर है जो कि आप मैथ्स के यहाँ पर मिला सकते हैं, ठीक ना। चलिए तो देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर 30 किलोग्राम मिठाई से दो बटे तीन किलोग्राम भार के कितने मिठाई के पैकेट बनाए जा सकते हैं। मतलब आपको वजन, समय, इस तरीके से क्वेश्चन एक टॉपिक से ये आ गया। यहाँ पर देखिए एक भिन्न संख्या जो कि भिन्न यहाँ पर पूछ लिया है इस तरीके से स्टेटमेंट वाले, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए बेचने पर लाभ प्राप्त होता, प्रतिशत नहीं पूछे, केवल यहाँ पर कहा गया है कि आपको लाभ यहाँ पर बेचे और इनका हानि बराबर है तो क्रय मूल्य आपसे क्या होगा, ठीक है ना, इस टाइप से क्वेश्चन। अब देखिए सर जो समीकरण आया है तो उसमें एक टॉपिक है तो यहाँ पर दिया है, ठीक है ना, ए बटे बी का आपको बताना है जो कि यहाँ पर दिया है A equal to B minus three. तो आपको इस तरीके से समीकरण में मान बताना है ए बटे बी का क्या होगा। तो टॉपिक आपसे ट्वेंटी क्वेश्चन साथियों बच्चों यहीं से टॉपिक से आपसे पूछे जाएंगे। फिर यहाँ पर देखिए वर्ग आयत से क्वेश्चन पूछा है, ठीक है ना। अब आपको ग्राफ वाला ग्राफ जो आते हैं उसको भी क्वेश्चन भी बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए दशमलव है तो आप किस तरीके से भिन्न में बदलेंगे तो सेम क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि वहाँ पर सिलेबस में कह दिया गया है कि आपको इस टाइप से क्वेश्चन आएंगे। तो ये भी दस दशमलव है, आपको लगाना है, ये वर्ग क्वेश्चन है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, इस टाइप से ही आपको 18 जनवरी 2025 को देखने को मिलेंगे। अब देखिए जी कोण वाला है तो कोण से सेम क्वेश्चन ऐसे ही आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। कोण का मान आप को अच्छे पता होना चाहिए। यहाँ पर संख्या है, कोण समकोण किलोग्राम वजन से आप देखिए, और यहाँ पर हम देखते हैं ग्राफ वाला क्वेश्चन। तो ग्राफ वाला क्वेश्चन देखते हैं, ये क्वेश्चन आपके पास यहाँ पर दिया है तो ग्राफ से एक क्वेश्चन दे देंगे, इसी को हम क्या कह देते हैं, आंकड़ा, ठीक है ना। आंकड़े से क्वेश्चन पूछते हैं, इसी को कह दिए ग्राफ। तो सिलेबस मैंने आपको बताया, सेम क्वेश्चन वही है, आप केवल बारह टॉपिक को नोट कर लीजिए और आपका आपके सारे मैथ्स कवर हो जाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए इस तरीके से आप ग्राफ वाला देख सकते हैं क्वेश्चन क्या आया है पिछले वर्ष में, तो इस वर्ष भी आपको देखने को मिलेंगे। तो जय हिंद बच्चों, वीडियो अच्छा लगा होगा, मैं आशा करता हूं कि आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको जैसे ही साथियों शाम को हमारी क्लास रहेगी मैथ्स की तो आपको अच्छे से देखने को मिलेंगे। छः बजे आप जुड़ जाना है। जय हिंद जय भारत, ठीक है ना।